Hello viewers, welcome back. आज की रेसिपी होगी भटूरे की, जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जिसको बनाना बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। आप देख सकते हैं मेरा हर एक भटूरा कैसे फुला फुला बना है। भटूरे बनाना व्यूअर्स बहुत इजी है, बहुत इतना इजी है कि भटूरे से इजी कोई चीज़ है ही नहीं है। तो आज मैं बिल्कुल सही मेथड जो भटूरे के आटे को बनाने का होता है, आज मैं वो वाला मेथड आपको बताऊंगी। और बहुत ही सिंपल होता है, बहुत ही आसान होता है, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। एक दो बार आप बनाएंगे आपको याद हो जाएगा। भटूरे वैसे व्यूअर्स बहुत तरीके से बनते हैं, शॉर्ट तरीके बहुत हैं, लेकिन आज का मेथड हम एकदम जो हलवाई यूज़ करते हैं एकदम करेक्ट है वो यूज़ करेंगे। तो भटूरे के लिए व्यूअर्स मैंने 1 किलो लिया है मैदा। 1 किलो मैदे में मैं ऐड करूँगी 1 पाव सूजी। इस पर मैंने डाली है 1 टीस्पून भर के चीनी, 1 टीस्पून भर के नमक, 1 टीस्पून भर के बेकिंग सोडा और 1 टीस्पून ये देखिए मैंने ऐड किया है इसमें बेकिंग पाउडर। और आप देखते जाएं व्यूअर्स, स्टेप टू स्टेप आपने ऐसे ही बनाना है। इसको मैंने अच्छे से मिला लिया है पहले। अब मैं इसमें 2 टेबलस्पून भर के ऐड करूँगी ऑयल। सरसों का भी डाल सकते हैं, रिफाइंड ऑयल भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इसको डाल के अब हमने हाथों की हेल्प से ऐसे ऐसे करके ऑयल को पूरे मैदे में मिला देना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी 1 कटोरी दही, थोड़ा ज़्यादा है, ज़्यादा भी डाल सकते हैं आप। और कोशिश करें दही आपका जितना भी खट्टा हो उतने ज़्यादा अच्छे आपके भटूरे बनेंगे। और इसमें दही को मिलाने के बाद व्यूअर्स जब हम पानी ऐड करेंगे, कोशिश करें कि वो पानी आप गर्म लें। हमने गर्म पानी का यूज़ करेंगे उतना अच्छा हमारा मैदा बनके रेडी होगा। व्यूअर्स ये मैंने अच्छे से बना दिया है, ना टफ रखना है इसको, ना बिल्कुल पतला करना है, बिल्कुल सॉफ्ट सा डो हमने अपने मैदे का रेडी करना है। और अब इस पर मैंने लगा दिया है व्यूअर्स तेल का हाथ, अच्छे से तेल लगा के ऑयलिंग करके मैदे पे मैंने इसको रख दिया था। 4 से 5 घंटे आप रखें और कुछ कमी लगती है तो फिर आप इसको ढक के धूप में रख सकते हैं। और इन केस आप सर्दियों में बनाते हैं तो आप इसको ओवरनाइट बना के रख लें, सुबह आपका मैदा एकदम जालीदार मिलेगा। मैंने आपको दिखाया है कि कैसे हमारे मैदे में एकदम कितनी अच्छी जाली बनी है। तो व्यूअर्स अब हम इसको थोड़ा थोड़ा लेंगे जितना हमने बनाना है भटूरे, और थोड़ा ऑयलिंग का हाथ लगाएंगे। और ये देखिए ऐसे इसकी एकदम गोल गोल हम लोइयाँ लेंगे, एक साइज़ की आप ले लें, इकट्ठी लोई बना के रख ले। और ये हमारे रोलिंग बोर्ड पे, रोलिंग पिन पे चिपके नहीं, इसलिए मैं इस पर थोड़ी सी ऑयलिंग कर रही हूँ। और कई लोग मैदे का यूज़ भी कर लेते हैं, जैसे रोटी बनाते हुए हम आटे का करते हैं वो भी कर सकते हैं, लेकिन उससे क्या होता है हमारा तेल ख़राब हो जाता है। तो मैं सिर्फ चिकना हाथ, ऑयलिंग वाला हाथ लगा के ही मैं अपने भटूरे को बढ़ा रही हूँ। तो देखिए व्यूअर्स कोई भी शेप गोल आप दे दें या मार्केट जैसी ओवल शेप आप दे सकते हैं अपने भटूरे को। शेप कोई मायने नहीं रखती है, मैटर करता है सिर्फ हमारे भटूरे का फूलना और भटूरे में जो सॉफ्टपन होता है वो मैटर करता है, शेप कोई मैटर नहीं करती है। तो कोई भी शेप छोटी बड़ी सर्कल ओवल कोई भी आप ले सकते हैं वीवर्स। और भटूरे हमेशा तेज़ गरम तेल में ही बनाएं। कढ़ाई आपकी पतली हो वो भी चलेगी, मोटी कढ़ाई का यूज़ चाहे आप ना करें, लेकिन तेल आपका बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए। तो देखिए वीवर्स, पलटे नहीं इसको, एकदम से थोड़ा थोड़ा इसको फूलने दे, साइड से ऑयल इसके ऊपर डालते जाइए, खुद इसको फूलने दे, ये खुद फूलेगा जितना भी ऑयल आप इसके ऊपर डालेंगे। और आप देख सकते हैं वीवर्स कैसे झटपट मेरा भटूरा कितना सुंदर एकदम मार्केट जैसा फूल के रेडी हो गया है। एक दो भटूरे और मैं आपको ऐसे ही फुला के दिखाऊंगी। देखिए बहुत बहुत ही इजी है व्यूअर्स भटूरों को बनाना, बिल्कुल भी टफ नहीं है। आप ट्राई ज़रूर करके देखें। शॉर्ट तरीके जो है वो भी मैं उनकी रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूंगी। पहले मैंने ये रेसिपी जो एकदम प्रॉपर मेथड होता है वो आपके साथ शेयर की है। और ये देखिए आप देख सकते हैं व्यूअर्स, मैंने कम से कम 5 से 6 भटूरे आपको फ्राई करके दिखाए हैं। कोई भी भटूरा ऐसा नहीं है मेरा जो नहीं फूला है, आप देख सकते हैं एकदम से फूलते जाएंगे। बस आप अपनी लोइयाँ बना के रखें, फटाफट से इसको बनाते जाए। ज़्यादा पतला मैदा नहीं रखना है व्यूअर्स, बिल्कुल भी। तो देखिए व्यूअर्स, भटूरे हमारे बन के हैं रेडी। इसको आप सर्व करें pindi wale chole के साथ। इसकी रेसिपी मैंने पहले से पोस्ट की हुई है और एक बिना लहसुन प्याज के chole की recipe भी डाली हुई है। आप कोई भी छोले बनाएं, सिरके वाला प्याज वो भी मैंने डाला हुआ है, और बनाएं और इन्जॉय करें अपने छोले भटूरे।